नमस्कार दोस्तों, welcome back to your own channel wealth saga. Eighteen of July 2024 Thursday का दिन। और दोस्तों मार्केट में आज आपको जो भी तेज़ी दिखाई पड़ रही थी primarily in Nifty 50, that was just because of IT sector stocks. और आईटी सेक्टर को लेकर के दोस्तों उसी दिन हम लोग का व्यू पॉजिटिव हो गया था जब यूएस में इन्फ्लेशन के नंबर्स में एक सॉलिड ड्रॉप रिकॉर्ड हुआ था। अल्टीमेटली अगर आप देखें दोस्तों तो निफ्टी 50 ने आज के दिन 24,800 के ऊपर क्लोजिंग दी है, जो कि एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग मार्क है। 187, 188 पॉइंट्स प्लस। निफ्टी बैंक के बारे में बात करें 223 पॉइंट्स की तेजी। और ऑल्दो दोस्तों Nifty bank was not at all directional, not at all positive. बहुत चौपी सेशन था निफ्टी बैंक का। मैं आपको आपको चार्ट को दिखाऊंगा तो अगर आपको समझ में आएगा। आज के दिन मिड कैप और स्मॉल कैप stocks में इनफैक्ट ऑलमोस्ट 100%, अ, मिड कैप और स्मॉल कैप, अ, stocks में आपको प्रॉफिट बुकिंग दिखाई पड़ रही थी। वो चीज़ आप यहीं से देख लीजिए कि आउट ऑफ 2300 stocks 1600 stocks डिक्लाइन करते हुए दिखाई पड़ रहे थे। एडवांसिंग stocks वर जस्ट 700, जो कि प्राइमरली, प्राइमरली मिड कैप और स्मॉल कैप द्वारा, अ, गिरावट का रीज़न है। निफ्टी, अ, गिफ्ट निफ्टी के बारे में बात करें तो 23 पॉइंट्स प्लस ट्रेड कर रहा है, but I want your attention to be drawn towards the level at which Gift Nifty is trading, which is 24,877, जो कि क्लोजिंग से अभी 77 पॉइंट्स पॉजिटिव ट्रेड कर रहा है। Dow Jones although mildly negative है, लेकिन यूरोपियन मार्केट्स में पॉजिटिविटी दिखाई पड़ रही है। अब दोस्तों आईटी सेक्टर में किस कदर तेजी थी उसको आप इसी से देखिए कि आज के टॉप गेनर्स में, टॉप 5 गेनर्स में से एल टी आई एम साढ़े तीन परसेंट ऊपर, टी सी एस तीन परसेंट ऊपर, Wipro two and half percent ऊपर। इसके अलावा बजाज फिनसर्व का चार्ट तो बड़ा इंटरेस्टिंग लग रहा है। इनफैक्ट बजाज फिनसर्व का चार्ट मैं चाहता हूँ कि आप इसको होमवर्क के तौर पर स्टडी करें। You must study this chart and let me know your observation in the comments, क्योंकि मैं तो दोस्तों आपको सिर्फ बता ही सकता हूँ। Ultimately buying selling decision is totally yours. Top losers के बारे में बात करें, टॉप लूजर्स में एशियन पेंट्स, एशियन पेंट्स में डेढ़ परसेंट की गिरावट थी। दोस्तों लेट मी टेल यू, डेढ़ परसेंट की गिरावट कोई बहुत ज़्यादा गिरावट नहीं है जिस प्रकार के रिजल्ट्स उसने पोस्ट किए हैं। I was expecting at least 5% cut today, but ठीक है, मार्केट ने उसको रिस्पेक्ट दी है मार्केट लीडर होने का। तो डेढ़ परसेंट की गिरावट एशियन पेंट्स। इसके अलावा कोल इंडिया, हीरो मोटोकॉर्प, ग्रासिम, Bajaj Auto were the other top losers. दोस्तों बात करें हम लोग किन stocks में लास्ट एक हफ्ते में आउट परफॉर्मेंस दिखाई पड़ रहा है, तो उसमें लीड कर रहा है ओ एन जी सी। इसके अलावा T C S, L T I M, Wipro, Infosys are the other stocks जिसमें कि लास्ट एक हफ्ते में अच्छा खासा आउट परफॉर्मेंस दिखाई पड़ा है। लास्ट एक हफ्ते में धुलाई कहाँ हुई है? अगर आप लीडिंग stocks को देखें जहाँ पर अच्छी खासी धुलाई हुई है, उसमें लीड कर रहा है एशियन पेंट्स। एशियन पेंट्स ही लीड कर रहा है और वो भी सिर्फ और सिर्फ 2% ही गिरा है। तो आप समझ सकते हैं कि लास्ट एक हफ्ते में ज़्यादा stocks में गिरावट हुई नहीं है। मार्केट ईदर हैज़ बीन फ्लैट और माइल्डली पॉजिटिव ओनली। क्योंकि अगर आप बढ़ने वाले stocks को देखें तो O N G C, T C S तो दस दस ग्यारह ग्यारह परसेंट बढ़े, लेकिन गिरने वाले stocks के बारे में बात करें तो मात्र 2% गिरावट, जिसमें कि 1% की गिरावट तो आज के दिन की शामिल है एशियन पेंट्स की। इसलिए power grid, Divi's lab, Maruti, Tata steel are दिया था टॉप अंडर परफॉर्मर्स। किन stocks में एक्यूमुलेशन हुआ है दोस्तों? अगर आप पिछले दिन के कंपैरिजन में हायर डिलीवरी परसेंटेज को देखें तो किन stocks में एक्यूमुलेशन हुआ है? टीसीएस। अब दोस्तों मैं आपसे बाय नहीं करने को कह रहा हूँ TCS, I am just wanting you to study. अब आप दोस्तों जब स्टडी करेंगे तभी आप अपना एक ओपिनियन बना पाएंगे, और जब आप अपना खुद से ओपिनियन बनाएंगे तो फिर आपको एक थोड़ा सा कन्विक्शन ज़्यादा होगा। लेकिन मेरा काम है दोस्तों आपके सा-, आपके लिए कुछ चीज़ें शॉर्टलिस्ट करना, ताकि आप out of 5000 stocks you should have some method in the madness. तो TCS, UltraTech cement, Apollo hospital, Eicher Motors, Kotak Mahindra bank, ये वो stocks हैं जिनमें कि पिछले दिन के कंपैरिजन में हायर डिलीवरी परसेंटेज दिखाई पड़ रहा था। तो जैसे कि मैंने आपको बताया दोस्तों, निफ्टी 50 में जो पॉजिटिव ट्रेंड है वो लगातार बना हुआ है और, अ, कभी कुछ, कभी रिलायंस पुश कर देता है तो कभी IT sector push कर रहा है, कभी बीच में एचडीएफसी बैंक ने पुश किया था। सो ओवरऑल अगर आप निफ्टी 50 को देखें तो निफ्टी 50 का ट्रेंड पॉजिटिव ही चला हुआ, बहुत ही बेहतर तरीके से इंडेक्स को मैनेज किया जा रहा है। निफ्टी 50 लास्ट एक साल में 26% से ज़्यादा ऊपर है। तो उसी से आप समझ सकते हैं कि निफ्टी 50 ने ही क्या शानदार रिटर्न्स दी हैं the last one year. Now if you talk about the, uh, Nifty Bank performance, Nifty Bank has been very very choppy today. आज के दिन पहली चीज़ तो गैप डाउन ओपनिंग हुई थी। गैप डाउन ओपनिंग होने के इमीडिएटली सेम कैंडल से अपसाइड दिखानी पड़ना शुरू हुई, फिर उसके एक घंटे बाद पूरी की पूरी जितनी अपसाइड हुई थी सारी की सारी अपसाइड खत्म। मतलब आप समझ लीजिए such was the choppy session, और उसके पूरा दिन लग गया उस, उस अपसाइड को रिकवर करने में। अल्टीमेटली लास्ट के एक घंटे फिर से मार्केट में गिरावट दिखाई पड़ी। So overall extremely extremely choppy session, और ये चॉपी सेशन तब तक कंटिन्यू रहेगा जब तक कि 52,600 के ऊपर स्ट्रॉन्ग, अ, सब, मतलब, स्टेबल, स्टेबल, अ, तरीके से निफ्टी बैंक, अ, सस्टेन नहीं करता है। अगर आज के दिन के बारे में बात करें तो आज के दिन 52,600 के लेवल्स को उसने टच ज़रूर किया, I will not से कि टच नहीं किया, टच किया एक बार, टच किया दो बार, लेकिन दोस्तों ये कोई सस्टेनेंस थोड़ी नहीं है कि टच करते ही वहीं से नीचे, अगली कैंडल 15 मिनट की फिर नीचे डाउन। तो this is not the way how we want, uh, Nifty Bank, uh, to perform. अगर, uh, ट्रेड करना है, बुलिश ट्रेड करना है, तो दोस्तों मैं तो एटलीस्ट वेट करूंगा 52,800 के लेवल्स के ब्रेक होने का, क्योंकि 52,600 is a crucial level, no doubt about it. 52,600 crucial level है, इसको हम लोग ने पहले भी स्टडी किया है क्योंकि इन्वर्टेड हेड एंड शोल्डर का पैटर्न बन रहा है 52,600 पे। बट क्रूशियल लेवल इस, uh, 52,800, क्योंकि अगर ये टूटता है तो आप कह सकते हैं, ब्रॉडली कह सकते हैं ये चैनल ब्रेक हो चुका है। सो मेरे हिसाब से, uh, let's wait for 52,800 levels to break out, और यहाँ से अगर ब्रेकआउट होता है तो फिर एक अच्छी खासी निफ्टी 50 की तरह एक अच्छी खासी अपसाइड आपको निफ्टी बैंक में भी दिखाई पड़ेगी। लेकिन दोस्तों जैसा कि आप लोग देख रहे हैं कि जिन stocks में अच्छी खासी रैली हो रखी है बजट से पहले, उनमें प्रॉफिट बुकिंग होना भी बनता है। अब जो लोग कह रहे हैं सर आज एच एल 5% गिर गया, एयरएडा पिछले दो दिनों के अंदर 20% से ज़्यादा गिर चुका है, तो भाई ये सारे के सारे स्टॉक जब भाग रहे थे लास्ट 10 दिनों में एराडा ने दिए हैं 60% के रिटर्न्स, तब तो आपको बड़े मज़े आ रहे थे, तब तो आपने ही पूछा कि सर ये क्यों भाग रहे हैं। भाई जब मार्केट में स्टॉक ऊपर जाते हैं तो उसके बाद कुछ प्रॉफिट बुकिंग नाम की भी चीज़ होती है, और ये चीज़ मैं आपको बार बार रीट्रेड कर चुका हूँ कि बजट से पहले थोड़ा सा प्रॉफिट लॉक करने में कोई भी हर्ज नहीं है। फिलहाल दोस्तों बात करें एफ I I D data के बारे में। एफ I S ने आज के दिन बाइंग करी है ऑलमोस्ट 5500 करोड़ की, to be specific 5483 crore worth of stocks की, और डी I S की तरफ से सेलिंग है 2904 करोड़ वर्थ ऑफ stocks की। सो इंटरेस्टिंग चीज़ दोस्तों ये है कि एफ I S इस समय भी बाइंग कर रहे हैं, 5500 करोड़ की बाइंग इस समय जब मार्केट अपने ऑल टाइम हाई पर है। This is very very interesting. So फिर भी नज़र बना के रखो। कुछ स्टॉक स्पेसिफिक बातचीत अगर करें दोस्तों तो एम टी एन एल स्टॉक के बारे में सबसे पहले बात करते हैं, जो कि आज 20% ऊपर था। दोस्तों अगर आप मुझसे पूछें कि 20% क्या स्टॉक डिजर्व करता है ऊपर आना, तो स्टॉक के फंडामेंटल के हिसाब से कभी भी स्टॉक 20% ऊपर जाना डिजर्व करते ही नहीं है। लेकिन अगर आप मुझसे पूछें स्टॉक में फिर ये 20% का सर्किट लगा क्यों, क्योंकि B S N L M T N L के जितने भी ऑपरेशन हैं उनको टेक ओवर करने वाला है, और जिसके चल-, चलते government is going to deposit 94 crore in escrow account to ensure timeless interest payment. Overall अगर आप मुझसे पूछें तो इससे क्या नज़र आ रहा है, क्या दिखाई पड़ रहा है, ये एक बेहतरीन टर्न राउंड स्टोरी हो सकती है, या फिर आप कह सकते हैं कि ये डायमंड इन डस्ट, क्योंकि अल्टीमेटली ये जितने भी पी एस यूज़ हैं इनके पास एसेट्स, इनके पास लैंड होल्डिंग्स, इनके पास स्टाफ ज़बरदस्त है, जम जम भर भर के, लेकिन इनएफिशिएंसीज के चलते they have not been performing. लेकिन चूंकि जिस तरह से लोग अभी बी एस एन एल की तरफ मुख रुख मोड़ रहे हैं और रिलायंस और जियो को त्याग रहे हैं, ऐसा मीडिया में आ रहा है। वैसे मैंने आपको आज मॉर्निंग में बताया था कि मैंने कुछ इस तरह का किया नहीं है, मैं भी अभी अपने पुराने एयरटेल को ही पसंद करता हूँ। इनफैक्ट एयरटेल की सर्विसेज से मैं काफ़ी सेटिस्फाइड भी हूँ। Not with standing B S N L के पे जितने भी एसेट्स हैं और एम टी एन एल के वो जाएंगे, तो basically M T N L is going to be part of B S N L. वैसे बी एस एन एल कोई बहुत बड़ी अच्छी प्रॉफिट मेकिंग कंपनी नहीं है, बट ओवरऑल अगर हम मुझसे पूछें एम टी एन एल के तो भाग्य सुधरते हुए दिखाई पड़ रहे हैं। सो इस कारण दोस्तों स्टॉक में 20% की तेज़ी थी। स्टॉक में जो तेज़ी हुई है और ऐसा लग रहा है कि जिस प्रकार की तेज़ी हुई है स्टॉक 20% ऊपर है, ये तेज़ी आगे भी कंटिन्यू रहेगी। लेकिन मेरे हिसाब से दोस्तों स्टॉक में थोड़ा सा कंसोलिडेशन का वेट करें। इस चलती हुई रेलगाड़ी, ये वंदे भारत में बैठने का कोई मतलब नहीं है। चलती हुई वंदे भारत, वंदे भारत रुके, कंसोलिडेट करे तो बैठा जाएगा। अब अब अगर मुझसे पूछें कि सर इसकी क्या गारंटी है कि ये वंदे भारत रोकेगी और हमें बैठने का समय मिलेगा, तो दोस्तों गारंटी stock market में किसी चीज़ की नहीं है। There is no guarantee कि ये स्टॉक यहाँ पर नीचे आएगा, रिट्रेस करेगा या फिर कंसोलिडेट करेगा। भाई हो सकता है ये स्टॉक सीधे सीधे सौ रुपये तक जाए बिना रोके। और इनफैक्ट अगर आप देखें तो स्टॉक में पैंतीस से fifty one which makes it almost sixty, sixty five, eighty तक के लेवल्स स्टॉक में बहुत ही जल्दी आते हुए दिखाई पड़ सकते हैं। सो, कोई गारंटी नहीं है, बट हाँ ऐसे stocks में लगातार जो स्टॉक मूव कर रहे हैं उनमें चढ़ने में थोड़ा रिस्क भी रहता है। So you should be aware about it. इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट स्टॉक है एच एल, जिसमें कि पाँच परसेंट की गिरावट थी। अब दोस्तों जिस दिन बजट आया था, बिल्कुल पार्डन, इलेक्शन हुआ था, इलेक्शन के रिजल्ट आए थे, स्टॉक फोर थाउजेंड के प्राइस पे ट्रेड कर रहा था। फोर थाउजेंड के प्राइस से already forty percent stock run up कर चुका है एक महीने में। अगर आप स्टॉक के बारे में बात करें, स्टॉक में जो सपोर्ट दिखाई पड़ रहा है which is somewhere close to Four thousand to forty four hundred. तो अगर ये स्टॉक यहाँ से करीब 600 पॉइंट और गिर जाता है, at least I will not be surprised. So मेरे हिसाब से स्टॉक में कॉशियस, कॉशियस, कॉशन बना के रखने की ज़रूरत है, क्योंकि स्टॉक में जितनी भी पॉजिटिविटी है वो ऑलरेडी फैक्टर इन हो गई है। अब स्टॉक को फ्रेश ऊपर ले जाने के लिए और पॉजिटिविटी चाहिए, तो वो आने वाले समय में आती रहेंगी। नेक्स्ट स्टॉक है दोस्तों रैलिस। अब दोस्तों रैलिस जिस प्रकार से मूव किया है जून के महीने से अभी तक, अगर आप देखें ढाई सौ रुपये से स्टॉक पहुँच गया है साढ़े तीन सौ, तो अच्छी खासी फिफ्टी परसेंट की अपसाइड ये स्टॉक भी शो कर चुका है। ना अगर आप और इसके रिजल्ट्स को देखें, results are you know abysmally poor. अगर आप स्टॉक के प्रॉफिट्स के बारे में बात करें तो पिछले साल के कंपैरिजन में profits are down twenty four percent Y O Y पिछले साल के कंपैरिजन में। और इस इनफैक्ट अगर बात करें रेवेन्यू की तो पिछले साल के कंपैरिजन में फ्लैट हैं, लेकिन पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में 80 परसेंट ऊपर हैं। तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में स्टॉक में, में भी अच्छी 50 परसेंट की अपसाइड हो चुकी है। हाँ, अगर आप मुझसे पूछें मार्जिन्स कैसे रहे हैं, तो पिछले साल जो मार्जिन्स थे 14.06% के, उससे ड्रॉप होकर के मार्जिन्स बचे हैं अभी 12.26%। ये अलग बात है कि पिछले क्वार्टर में तो मार्जिन मात्र डेढ़ परसेंट के थे, 1.37%, तो पिछले क्वार्टर के कंपैरिजन में तो परफॉर्मेंस ठीक है, लेकिन पिछले साल के परफॉर्मेंस कंपैरिजन में परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी नहीं है। लेकिन स्टॉक पिछले साल के कंपैरिजन में अच्छा खासा रनअप कर चुका है, बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टॉक हो सकता है। ओवरऑल अगर आप मुझसे पूछें तो रिजल्ट्स are poor. Next होगा दोस्तों टाटा टेक्नोलॉजीज, जिसके भी रिजल्ट्स पुअर ही हैं। पिछले साल जहां कंपनी ने प्रॉफिट पोस्ट किए थे 190 करोड़ के, जो कि अभी आए हैं मात्र 162 करोड़। आप समझ लीजिए किस प्रकार के रिजल्ट्स आए हैं। रेवेन्यूज़ के बारे में बात करें, पिछले साल जहां कंपनी के रेवेन्यू थे वन टू वन, फिर साफ लिख, साफ साफ लिखता हूँ, one two five seven crore, जो कि अभी रिड्यूस होकर के आए हैं वन, नहीं रिड्यूस नहीं, वन ऑलमोस्ट फ्लैट ही है, वन टू सिक्स नाइन करोड़ के रेवेन्यूज आए हैं। तो पिछले साल के कंपैरिजन में बहुत मार्जिनल इंप्रूवमेंट है रेवेन्यू में, लेकिन प्रॉफिट में अच्छा खासा ड्रॉप है। और वहीं पर बात करें मार्जिन्स की, तो पिछले साल जहां कंपनी के मार्जिन्स थे ऑलमोस्ट ट्वेंटी परसेंट के, नाइनटीन पॉइंट नाइन परसेंट के, जो कि ड्रॉप होकर के एटीन पॉइंट टू परसेंट बचे हैं। तो रिजल्ट्स आर पुअर, यही रीज़न है दोस्तों स्टॉक बिल्कुल अभी भी कोई भी स्ट्रेंथ दिखाई नहीं पड़ रही है। At least I am not interested at this point in time. मैं वेट करता हूँ हमेशा स्ट्रेंथ के लौटने का। स्ट्रेंथ के लौटने के बाद मैं दोस्तों हमेशा एंटर करता हूँ। गिरते हुए स्टॉक में कोई बॉटम नहीं है। अगर आप मुझसे पूछें क्या स्टॉक का बॉटम बन गया है, कौन गारंटी कर रहा है दोस्तों कि स्टॉक 800 नहीं जा सकता? बिल्कुल जा सकता है। और कोई गारंटी, अगर आप मुझसे पूछें क्या गारंटी है सर ये 800 जाएगा, कोई गारंटी नहीं है। और क्योंकि इस तरह के चार्ट में मैं कोई भी एनालिसिस करना पसंद करता भी नहीं हूँ, क्योंकि जो स्टॉक बिल्कुल lower lows lower lows lower lows lower highs बना रहे हो, उन स्टॉक को एनालिसिस करने का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि इसमें कोई चार्ट पैटर्न नहीं है, कोई स्ट्रेंथ नहीं है। जब तक स्ट्रेंथ लौटेगी नहीं, इसके ऊपर कोई स्टडी करने का मतलब नहीं बनता।
इसी प्रकार से नेक्स्ट स्टॉक है एल टी टी एस, जिसके भी रिजल्ट्स एबिस्मली पुअर ही हैं, क्योंकि अगर आप देखें तो कंपनी का रेवेन्यू पिछले आ, साल के कंपैरिजन में तीन परसेंट डाउन है, पिछले साल के कंपैरिजन में प्रॉफिट आठ परसेंट डाउन है। तो कहीं पर भी कोई पॉजिटिविटी तो दिखाई नहीं पड़ रही है, बल्कि नेगेटिविटी ही दिखाई पड़ रही है। मार्जिन दोस्तों पिछले साल थे 16.9 परसेंट के, जो कि ड्रॉप होकर के अभी 15.6 परसेंट बचे हैं। तो on every front there is pain. और ऐसा नहीं है दोस्तों स्टॉक बहुत रन अप कर गया, ऐसा भी नहीं, क्योंकि पिछले साल अगर आप देखें तो last year stock was trading at the price of thirty seven hundred, thirty, thirty eight hundred, वहीं सैंतीस सौ अड़तीस सौ रुपये के प्राइस पे ट्रेड कर रहा था। आज दोस्तों स्टॉक फोर्टी एट हंड्रेड के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। बहुत ही वॉलेटाइल सेशन दिखाने के बाद अभी भी थोड़ा सी स्ट्रेंथ पकड़ी थी स्टॉक ने, लेकिन overall stock is still looking weak. तो हो सकता है स्टॉक फोर्टी फाइव हंड्रेड के इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल की तरफ आपको आता हुआ दिखाई पड़े। फोर्टी एट हंड्रेड से फोर्टी फाइव हंड्रेड के नीचे ज़्यादा मैं गिरावट एक्सपेक्ट नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे लगता है forty five hundred will act as a major support zone. Next stock है दोस्तों J S W infra. J S W infra के बारे में बात करें तो इसके रिजल्ट्स भी कोई बहुत अच्छे नहीं आए, एवरेज ही आए। नेट प्रॉफिट पिछले साल के कंपैरिजन में 8.9 परसेंट डाउन है। पिछले साल तक कंपनी के profit two three hundred twenty one crore, three twenty one crore, जो कि रिड्यूस होकर के भी आए हैं टू हंड्रेड नाइन्टी टू करोड़। तो थ्री ट्वेंटी वन से अभी टू नाइन्टी टू करोड़ के प्रॉफिट्स आए हैं, एट पॉइंट नाइन परसेंट का ड्रॉप। रेवेन्यू पिछले साल के कंपैरिजन से ऊपर है। पिछले साल जो रेवेन्यू था एट हंड्रेड सेवेंटी एट करोड़ का, जो कि बढ़ करके आए हैं वन ज़ीरो ज़ीरो नाइन करोड़। तो अल्टीमेटली प्रॉफिट चाहिए मार्केट को, प्रॉफिट तो बढ़े नहीं है, स्टॉक में करेक्शन आ सकता है, स्टॉक में गिरावट आ सकती है। स्टॉक का जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है वो है two hundred eighty to three hundred. I am confident कि स्टॉक बहुत ही जल्दी इस प्राइस पे आता हुआ आपको दिखाई पड़ सकता है, गारंटी मत मांगना। आज का चमकता सितारा सिर्फ एक ही है, इन्फोसिस। अब जिसके कि मार्केट के एस्टिमेट्स को भी बीट किया है उसने, बहुत मा-, बड़े मार्जिन से बीट नहीं किया है, बट हर एक फ्रंट पे आ, अच्छा परफॉर्मेंस दिखाया है। इस समय मार्केट की परफॉर्मेंस को आप मैच ही कर लें वही बहुत है। अगर आप देखें revenue growth, constant currency growth तो टू पॉइंट टू परसेंट की एक्सपेक्ट की गई थी, आई है थ्री पॉइंट सिक्स परसेंट। रेवेन्यूज़ के बारे में बात करें, मार्केट ने एक्सपेक्ट किया था ऑलमोस्ट थर्टी नाइन थाउजेंड करोड़ के आसपास के रेवेन्यू होंगे, आए हैं thirty nine thousand three hundred fifteen, उस पर भी पॉजिटिव। वहीं पर अगर हम लोग बात करें पैट की, profit after tax six six two three zero crore आया है सिक्स थ्री सेवन जीरो करोड़। तो हर एक फ्रंट पे बेहतरीन रिजल्ट्स हैं और कहीं पर भी पुअर परफॉर्मेंस नहीं है। रेवेन्यू के बारे में बात करें थ्री पॉइंट सेवन परसेंट का जंप है as compare to last quarter. Margins के बारे में बात करें तो मार्जिन्स में भी एक परसेंट का इजाफा है, प्रॉफिटेबिलिटी बढ़ी है। हर एक जगह पर हर एक परफॉर्मेंस में आपको एक ग्रीनरी दिखाई पड़ रही है। और इस समय IT sector जो कि ऑलरेडी काफ़ी समय से बॉटम आउट हो चुका है, क्योंकि अगर आप देखें दोस्तों स्टॉक 2021 में ट्रेड कर रहा था इसी प्राइस पे, सोलह सौ रुपये के प्राइस पे 2021, अभी चल रहा है 2024, तीन साल के पहले के प्राइस पे स्टॉक आपको मिल रहा है। आप मेरी बात समझ पा रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ? लेकिन हर बार ग्रीनरी, हर बार पॉजिटिविटी आपको दिखाई पड़ रही है, कोई बहुत एक्सटेंसिव नहीं, मार्जिनल मार्जिनल इंप्रूवमेंट आपको दिखाई पड़ रहा है। मेरे हिसाब से स्टॉक में आपको पॉजिटिविटी एक्सपेक्ट करनी चाहिए।
सबसे पहला लेवल जो कि मुझे स्टॉक में दिखाई पड़ रहा है वो है 1900 प्लस का। अगर ये ब्रेकआउट होता है तो फिर तो भाई मजे आ जाने हैं, क्योंकि ये अगर ब्रेकआउट हो गया तो फिर तो बल्ले बल्ले यहाँ से सीधे सीधे कम से कम 700 पॉइंट की अपसाइड दिखाई पड़ रही है, मतलब 2500 से 2600। लेकिन ये तब जब 1900 के लेवल्स ब्रेकआउट होंगे। तो बहुत ही इंटरेस्टिंग चार्ट दिखाई पड़ रहा है। वीडियो पसंद आया do not forget to smash the like button and do share with your friends. Until then bye bye for now.